आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, तो इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है the De-Brogli wave is a mechanical wave, an electromagnetic wave, neither mechanical nor electromagnetic wave, या फिर बोथ वन एंड टू। सो देखिए, हम लोगों ने पहले पढ़ रखा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं, यानी कि जो लाइट रेज होती हैं, उसमें दो तरीके के नेचर होती है। पहला वो पार्टिकल नेचर शो करती है और दूसरा वो वेव नेचर शो करती है। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि वो दो तरीके के नेचर शो करती है। पहला पार्टिकल नेचर शो करती है और दूसरा वेव नेचर शो करती है। De-Brogli ने क्या सजेस्ट किया? De-Brogli ने ये सजेस्ट किया कि जो मैटर होते हैं वो भी, उनमें भी क्या होता है, डुअल नेचर होता है। Also exist duality and have wave properties, यानी कि जो भी मैटर होते हैं उसमें भी क्या होती है, वेव प्रॉपर्टीज होती हैं। तो उन वेव्स को हम लोग बोलते हैं मैटर वेव्स। तो मैटर वेव का क्या मतलब हुआ कि जो भी मटेरियल होते हैं हमारे पास, उनका जो बिहेवियर होता है वो टाइम और स्पेस के साथ वेरी करता है। टाइम और स्पेस के साथ वेरी करता है अगर हमें कोई भी मैथमेटिकल फॉर्म दिया हुआ हो तो। तो जो De-Brogli ने वेवलेंथ निकाली थी अपनी कैलकुलेशन से, तो De-Brogli की वेवलेंथ आई थी एच अपॉन एम वी के बराबर। यहाँ पर एच क्या है, प्लैंक कांस्टेंट है, एम क्या होगा, मास ऑफ बॉडी होगा, वी क्या होगा, स्पीड होगी उस बॉडी की जिससे वो ट्रेवल कर रहा होता है। सो इस क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए वो थर्ड वाला ऑप्शन होना चाहिए, neither mechanical wave nor electromagnetic wave, क्योंकि हमारा आंसर क्या है, मैटर वेव है। ठीक है, तो ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।